बादाम बादाम।
कच्चा बादाम गाने वाले bhuban badyakar को आज कौन नहीं जानता। गली की लड़कियां हो या फिल्मी अभिनेत्री, कच्चा बादाम का खुमार ऐसा चढ़ा कि गाना सुनते ही पायल की खनक सुनाई देने लगती है। लेकिन कच्चा बादाम सिंगर के फैंस के लिए बुरी खबर है। 28 फरवरी को एक हादसे में सिंगर भुबन जख्मी हो गए। उन्हें पश्चिम बंगाल के बीरभूम स्थित सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में भर्ती कराया गया। खबर है कि सिंगर भुबन एक सेकेंड हैंड कार चलाना सीख रहे थे। इसी दौरान हुए हादसे में उनके सीने समेत शरीर के दूसरे जगह पर भी चोटें आई हैं। भुबन पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले के कुराल जुड़ी गांव के रहने वाले हैं। उनके परिवार में पत्नी, दो बच्चे और एक बेटी है। भुबन अब तक मूंगफली बेचकर गुजर बसर करते थे। इसी दौरान उन्होंने ग्रामीण ग्राहकों को अपनी ओर खींचने के लिए काचा बादाम गीत बनाया और खुद के लिए तैयार लाजवाब सुरों में गाना शुरू कर दिया। एकाएक उनका यह गाना किसी ने मोबाइल से रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया,
बादाम बादाम काचा बादाम, बादाम बादाम काचा बादाम,
जो कि चंद दिनों में देखते ही देखते वायरल हो गया और मूंगफली बेचने वाले भुवन रातों रात देश दुनिया में फेमस हो गए। मूंगफली विक्रेता भुवन इस कदर फेमस हो गए कि एक म्यूजिक कंपनी ने उनको लाखों रुपए का चेक सौंप दिया और उनके साथ एक म्यूजिक वीडियो भी रिलीज कर दिया। अब कई टीवी शो और प्रोग्राम से भी उनको ऑफर मिलने लगे हैं। अब भुवन वो भुवन नहीं जो काचा बादाम बेचा करते थे। भुवन अब सेलिब्रिटी बन गए हैं। काचा बादाम फेम भुवन की पॉपुलैरिटी का आलम यह है कि लोग उनके साथ सेल्फी लेने लगे हैं। भुवन ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि अब उन्होंने मूंगफली बेचना बंद कर दिया है क्योंकि वे सेलिब्रिटी बन गए हैं। एक खास बातचीत में भुवन ने कहा था कि वह चाहते हैं कि सरकार उनकी मदद करे ताकि वह अपने रहने के लिए परमानेंट घर का इंतजाम कर सके, परिवार को पहनने के लिए अच्छा खाना और कपड़ा दें। काचा बादाम वाले भुवन की यात्रा ने यकीनन आपको भी इंस्पायर किया होगा। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जब काचा बादाम को भुवन ने गाया तो सिंगर नहीं थे, ना ही उन्हें कोई जानता था। मूंगफली बेचने के लिए वे दूर दराज के गांवों में साइकिल से जाते थे। भुवन रोजाना 3-4 किलो मूंगफली बेचते और 200 से 250 रुपए कमाते। लेकिन जब से उनका गाना काचा बादाम वायरल हुआ, वो पहले से ज्यादा मूंगफली बेचने लगे। भुवन पिछले 10 सालों से मूंगफली बेच रहे थे, लेकिन बादाम बेचने के लिए उन्होंने लोकप्रिय बाउल लोक धुन पर बेस्ड काचा बादाम गाने को कंपोज किया। भुवन के मूंगफली बेचने का ये तरीका इतना लोकप्रिय हुआ कि आज हर किसी के जुबान पर है काचा बादाम। ब्यूरो रिपोर्ट, News Tak.